हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Aapki Apni Rasoi में। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ mix dal recipe, बिल्कुल restaurant style. तो चलिए फिर आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करिए, इससे मेरी आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। यहाँ पर हमें मिक्स दाल बनाने के लिए हमें चाहिए पांच तरह की दालें। तो यहाँ पर मैंने चना दाल, उड़द दाल, मूंग दाल, मसूर दाल और अरहर की दाल लेंगे। इसके बाद हम दाल को अच्छी तरह से धुल लेंगे। एक बार ये रेसिपी आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है दाल। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी दालों को डाल लिया है। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको दो तीन पानी से अच्छे से धुल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दाल को धुल लिया है। तो अब चलते हैं दाल को पकाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने एक कुकर लिया हुआ है, उसमें हम दाल को डाल देंगे। इसके बाद इसमें दो से ढाई गिलास पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे और मीडियम फ्लेम पर रखकर पाँच से छः सीटी आने तक पकाएंगे दाल को। तो यहाँ पर देखिए पाँच से छः सीटी लग चुकी है और दाल हमारी जो है पक गई है। अब हम इसको खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल जो है कितनी अच्छे से गल गई है। अब हम दाल का तड़का लगा लेते हैं। तो दाल का तड़का लगाने के लिए यहाँ पर चाहिए चार बड़े चम्मच तेल, आधी चम्मच जीरा और दो से तीन तेज पत्ते लेंगे। इसके बाद सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे इसमें। वन टेबल स्पून कुटी हुई अदरक और लहसुन ऐड करेंगे। अदरक और लहसुन डालने से दाल का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। वन पिंच हींग ऐड करेंगे और वन स्लाइस अनियन ऐड करेंगे इसमें। अब हम इस पर ढक्कन लगा के दो से तीन मिनट तक प्याज को पकने देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी प्याज जो है गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें कटी हुई टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को गलाने के लिए यहाँ पर हम नमक ऐड कर देंगे। ध्यान रहे दाल में हमने पहले भी नमक ऐड किया हुआ है, तो उसी हिसाब से इसमें नमक ऐड करेंगे। इसके बाद वन टेबल स्पून देगी मिर्च ऐड करेंगे इसमें। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसको ढक देते हैं, दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे प्याज टमाटर जो अच्छे से पक गया है।
अब हम इसके बाद दाल को ऐड कर देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आया हुआ है दाल में। इसके बाद हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। गर्म पानी डालने के बाद दाल को फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसको ढककर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। आपकी फेवरेट दाल कौन सी है और आप मेरी वीडियोज़ कौन से शहर से देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारी दाल जो है अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें फ्रेश हरी धनिया की पत्ती ऐड कर लेंगे। गैस बंद करने से पहले हम इसमें वन टेबल स्पून घी ऐड करेंगे। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। घी डालने के बाद गैस को हम बंद कर देंगे। यहाँ पर देखिए जो मैंने घी ऐड किया था, इसमें घी मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दाल में। यहाँ पर देखिए दाल का टेक्सचर जो है कितना बढ़िया आया हुआ है। ये देखिए। दाल को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर हम एक ज़बरदस्त तड़का लगाएँगे। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून तेल लेंगे और कटे हुए लहसुन ऐड करेंगे। कटे हुई अदरक भी ऐड कर लेंगे इसमें। उसके बाद इसमें हम करी पत्ता ऐड कर लेंगे। यहाँ पर राई और जीरा डालने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर करी पत्ता ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमारी दाल में लगाने के लिए तड़का तैयार हो चुकी है। ये देखिए हमारी गर्मा गर्म दाल जो है बनकर रेडी हो चुकी है। तो आप गर्मा गर्म दाल और चावल को एंजॉय करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी टेस्टी रेसिपी के साथ अगली वीडियो में।